हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas three one tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक shorts क्रिएटर हैं, YouTube पर आपका shorts का चैनल है और आप शॉर्ट वीडियो बनाते हैं YouTube पर और आपके शॉर्ट चैनल पे भी आपको ज़ीरो Views वाली प्रॉब्लम आ रही है, मतलब आपकी शॉर्ट वीडियो पे ज़ीरो Views आ रहे हैं या फिर आपकी वीडियोस पे पहले views आते थे एक हज़ार दो हज़ार आते थे, लेकिन अब आपकी वीडियोस पे बिल्कुल भी views नहीं आ रहे हैं और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपकी ये ज़ीरो Views वाली प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने वाला हूं और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप अपने shorts चैनल पे वो कौन सी चार मिस्टेक्स करते हैं जिसकी वजह से आपकी वीडियोस पे views नहीं आते या आपकी वीडियोस पे ज़ीरो Views आ रहे हैं। और साथ में मैं आपको चार ऐसी ट्रिक भी बताऊंगा जिनका अगर आप यूज़ करेंगे सही से तो आपकी वीडियो बहुत तेज़ी से ग्रो होगी, आपकी वीडियो पे views भी आएंगे और आपकी ज़ीरो Views वाली प्रॉब्लम बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगी। तो बस आपको एक काम करना है, इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए है पूरा देखना है। सारे पॉइंट्स को मैं स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे बताऊंगा। तो अगर आपको कोई भी स्टेप अगर आपसे मिस हो गया तो फिर हो सकता है आपकी वीडियो पे views ना आए और आपकी ये प्रॉब्लम ऐसे ही रहे, इसलिए आपको वीडियो को पूरा देखना है। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको आपकी वो चार गलतियां बता देता हूं जिसकी वजह से आपके शॉर्ट चैनल पे जो आपकी वीडियोस हैं उनके ऊपर views नहीं आ रहे हैं, ज़ीरो Views आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली गलती की बात करते हैं। सबसे पहली मिस्टेक आप क्या करते हैं वो है आपकी शॉर्ट वीडियो का साइज़। मतलब आपको पता होगा कि आपकी जो शॉर्ट वीडियो जब आप बनाते हैं तो उसका जो रेशियो होता है वो होता है नाइन रेशियो सिक्सटीन, नौ रेशियो सोलह के रेशियो में आप बनाते हैं, या फिर तीन रेशियो चार के रेशियो में बनाते हैं, या फिर चार रेशियो तीन के रेशियो में, या फिर वन बाय वन के रेशियो में, मतलब स्क्वायर वाला जो रेशियो होता है उस रेशियो में आप बनाते हैं। लेकिन आप क्या मिस्टेक करते हैं कि आप अपनी जो शॉर्ट वीडियो है उसको आप सिक्सटीन रेशियो नाइन वाले रेशियो में बना देते हैं, जिससे आपकी वीडियो वो शॉर्ट वीडियो में नहीं काउंट होती, वो आपकी लॉन्ग वीडियो में काउंट हो जाती है, चाहे बेशक आपने वो दस सेकंड की तीस सेकंड की बनाई हो। तो ये गलती आप करते हैं, आपको इस गलती को ज़रूर सुधारना होगा अगर आप ज़ीरो Views वाली प्रॉब्लम से छुटकारा पाना चाहते हैं तो। अब बात करते हैं दूसरी मिस्टेक के बारे में। तो दूसरी गलती क्या करते हैं, आप अपनी जो शॉर्ट वीडियो है उसकी कैटेगरी को चेंज कर देते हैं। मान लीजिए आप एक कैटेगरी कुकिंग से रिलेटेड shorts बनाते हैं तो आप उसी से रिलेटेड वीडियोस कंटिन्यूस डालते हैं और आपकी उस वीडियोस पे एक हज़ार दो हज़ार views भी आ रहे होते हैं। लेकिन कुछ टाइम बाद आप अपनी कैटेगरी को चेंज कर देते हैं और आपकी जो कैटेगरी चेंज हो जाती है, आप व्लॉगिंग करने लग जाते हैं और उस पर अब आपको views नहीं मिलते, ज़ीरो Views आ रहे हैं। तो ये भी एक प्रॉब्लम है, जो एक गलती है जो आप करते हैं। आपको अपनी जो शॉर्ट वीडियो की कैटेगरी है उसको चेंज नहीं करना है, चाहे आपके views कम ही क्यों ना आ रहे हों, आपको उसी कैटेगरी पर कंटिन्यू वर्क करना है।
और आप देख खुद ही देखेंगे कि आपकी जो ज़ीरो views वाली प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे सॉल्व हो जाएगी। अब तीसरी मिस्टेक की बात करते हैं। तीसरी मिस्टेक आप क्या करते हैं, आप अपने शॉर्ट चैनल पे रेगुलर नहीं रहते, मतलब आप रेगुलर वीडियोस अपलोड नहीं करते। आप जैसे मान लीजिए आप कंटिन्यू वीडियो अपलोड कर रहे हैं, आपकी वीडियो पे एक हज़ार दो हज़ार views आ रहे हैं और आप अपनी वीडियो पे या फिर आपकी वीडियो पे views कम आने लगते हैं तो आप ये सोचते हैं कि अब मैं कैसे वीडियो बनाऊँ, क्या डालूँ, आपका मन भी नहीं करता वीडियो बनाने का और आप उसमें गैप दे देते हैं, दस दिन बीस दिन महीने बाद अपनी वीडियो को डालते हैं, जिससे आपकी जो वीडियो की रीच है वो कम हो जाती है, आपके views उस पर बिल्कुल भी नहीं आते, ना के बराबर आते हैं, ज़ीरो views हो जाते हैं, क्योंकि आप अपनी रेगुलर वीडियोज़ अपने शॉर्ट चैनल पर अपलोड नहीं कर रहे। तो ये आप बहुत बड़ी गलती करते हैं। अगर आपकी वीडियो पे views नहीं भी आ रहे हैं तब भी आपको रेगुलर अपने शॉर्ट चैनल पे जैसे आप वीडियो डाल रहे थे, डेली डाल रहे थे या एक दिन छोड़ के डाल रहे थे, जैसे भी आप वीडियोस डाल रहे थे, आपको वैसे ही अपनी वीडियोस को कंटिन्यू रखना है, जिससे आपकी जो ये ज़ीरो views वाली प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अब फोर्थ मिस्टेक की बात करते हैं। चौथी गलती आप क्या करते हैं कि आप रीयूज्ड कंटेंट यूज़ करते हैं अपनी शॉर्ट वीडियो में। मान लीजिए आपने कहीं भी फेसबुक, इंस्टाग्राम, कहीं से भी कोई भी रील उठाई, सीधा वहां से डाउनलोड करी, या यूट्यूब से कोई भी वीडियो डाउनलोड करी शॉर्ट की और सीधा अपने चैनल के ऊपर डाल दी, तो आपको रीयूज्ड कंटेंट की प्रॉब्लम आती है। उसकी वजह से भी आपकी वीडियो पर views नहीं आते हैं, क्योंकि आपका वो कंटेंट है वो रीयूज्ड कंटेंट होता है, आप उसमें कुछ भी अपनी वैल्यू एडिट नहीं करते। अगर आपको किसी और का कंटेंट यूज़ करना है तो उसमें आपको सबसे पहले तो अपनी वैल्यू को एडिट करना ही पड़ेगा, तभी आपकी वीडियो पे views आएंगे। अगर आप उसमें वीडियो में अपनी वैल्यू एडिट नहीं करेंगे तो आपकी वीडियो पे views नहीं आएंगे। तो ये चारों मिस्टेक्स हैं जो आप अपनी shorts चैनल पे करते हैं और आपको इनको सुधारना ही होगा, तभी आपके चैनल पे views आएंगे। और हो सकता है इन मिस्टेक्स को सुधारने के बाद भी आपकी वीडियोस के ऊपर views ना आए, तो उसके लिए मैं आपको एक चार ट्रिक्स बताने वाला हूँ। इन चार ट्रिक्स को अगर आप यूज़ करेंगे तो आपकी हंड्रेड परसेंट आपकी ज़ीरो views वाली जो प्रॉब्लम है अपने शॉर्ट चैनल पे वो सॉल्व हो जाएगी। तो इन ट्रिक्स की बात करते हैं। सबसे पहली ट्रिक मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली ट्रिक है कि आपको यूट्यूब लाइब्रेरी का ही म्यूज़िक यूज़ करना है। मान लीजिए आप जैसे कोई भी शॉर्ट वीडियो बनाते हैं तो शॉर्ट वीडियो जब आप क्रिएट शॉर्ट पे क्लिक करते हैं, चाहे आपने गैलरी में से भी वीडियो लेनी हो, आप गैलरी में से वीडियो ले, लेकिन उसमें जो म्यूज़िक है वो आप यूट्यूब की लाइब्रेरी से ही ऐड करें। जब आप क्रिएट शॉर्ट पे क्लिक करेंगे तो आप वहाँ पे ऐड म्यूज़िक का आपको ऊपर ऑप्शन दिखाई देगा। ऐड म्यूज़िक पे आप जब क्लिक करेंगे तो यूट्यूब की लाइब्रेरी खुल जाएंगी, वहाँ पे आपको जो सॉन्ग लगाना है आप वहाँ से उस सॉन्ग को यूज़ करें। ऐसा करने से यूट्यूब को तो पता लग ही जाता है कि आपने शॉर्ट वीडियो क्रिएट की है और वो आपकी वीडियो को शॉर्ट फीड में भी भेजता है, उसे बूस्ट देता है, एक इनिशियल बूस्ट देता है उसे, जिससे आपकी वीडियो शॉर्ट फीड में जाती है। और अगर आपकी वीडियो आपने अच्छी बनाई है तो उस पर views बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे और आपकी ज़ीरो वाली views वाली जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल भी नहीं रहेगी।
अब दूसरी ट्रिक की बात करते हैं। दूसरी ट्रिक है यूज़ कम्युनिटी टैब। आप अपने कम्युनिटी टैब को ज़रूर यूज़ करें। जब भी आप कोई शॉर्ट वीडियो डालते हैं तो उस वीडियो का लिंक आप अपनी कम्युनिटी टैब में भी डालें, क्योंकि जब भी कोई वहां से लिंक पे क्लिक करके आपकी वीडियो को देखेगा तो तब भी आपकी जो वीडियो है उससे आपको व्यूज़ तो मिलेंगे ही, और अगर ज़्यादा लिंक करके वहाँ से लोगों ने देख ली तो आपकी वीडियो फिर से शॉर्ट फीड में चली जाएगी और यूट्यूब को ऐसा लगेगा कि इस वीडियो को लोग ज़्यादा देख रहे हैं, ठीक है, तो वो आपकी वीडियो को और बूस्ट करता है। अब तीसरी जो ट्रिक है वो ट्रिक है अपनी वीडियो को वॉच करना। अब अपनी वीडियो को कैसे वॉच करना है, जैसे आपने कोई शॉर्ट वीडियो डाली तो आपको अपने घर में जितने भी फ़ोन हैं उन सभी फ़ोन से अपनी वीडियो को वॉच करना है। वॉच करने का भी एक तरीका होता है, आपको डायरेक्ट ऐसे ही वॉच नहीं करना कि आपने यूट्यूब एप्लीकेशन खोली, अपने चैनल का नाम सर्च किया और वहाँ से सीधा उस चैनल के अंदर चले गए, फिर वहाँ से शॉर्ट में गए, वहाँ से जाके आपने ऐसे नहीं करना। आपको यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन करनी है और जिस टॉपिक पर आपने शॉर्ट वीडियो बनाई है वो शॉर्ट टॉपिक जो है आपका वीडियो का टॉपिक है, उस टॉपिक को आपको यूट्यूब पे सर्च करना है और फिर आपको अपनी शॉर्ट वीडियो को वॉच करना है, ठीक है। इससे क्या होगा कि यूट्यूब को ये लगेगा कि कोई सर्च करके आपकी वीडियो को देख रहा है, तो वो शॉर्ट फीड में भी आपकी वीडियो को भेजेगा और आपकी वीडियो को बूस्ट भी करेगा। इस तरीके से आपकी वीडियो पे जो जीरो व्यूज़ वाली प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अब फोर्थ ट्रिक के बारे में बताता हूँ जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिक है। अगर आपने इस ट्रिक को फॉलो नहीं किया तो आपकी वीडियो पे व्यूज़ बिल्कुल भी नहीं आएंगे। फोर्थ ट्रिक है अपनी शॉर्ट वीडियो का एस ई ओ करना। एस ई ओ करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। एस ई ओ का मतलब है आपको अपनी वीडियो में, अपनी शॉर्ट वीडियो में एक अच्छा सा टाइटल लगाना है, आपको डिस्क्रिप्शन में अच्छे सा जो हैशटैग्स हैं वो यूज़ करने हैं, डिस्क्रिप्शन अच्छा लिखना है आपको, ठीक है। टाइटल में भी आप हैशटैग shorts ज़रूर लगाएं। उसके बाद टैग्स में भी आपको हैशटैग shorts और अच्छे अच्छे टैग्स आपको लगाने हैं, ठीक है। अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग आपको टैग्स लगाने हैं। ये एस ई ओ करना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अच्छे से अपने एस ई ओ को करेंगे, अपनी वीडियो के एस ई ओ को करेंगे, तो आपकी वीडियो पे व्यूज़ भर भर के आएंगे, आपकी जीरो व्यूज़ वाली प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सोल्व हो जाएगी। तो मैंने आपको सारी ट्रिक्स भी बता दी हैं। अगर आप इनको फॉलो करेंगे, इन ट्रिक्स को सीरियसली फॉलो करेंगे, तो आपकी वीडियो पे जो जीरो व्यूज़ वाली प्रॉब्लम है वो hundred and one percent solve हो जाएगी। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.